आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे जून 2023 के एग्ज़ाम रिज़ल्ट के बारे में। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जून 2023 के एग्ज़ाम रिज़ल्ट के बारे में बात करते हैं। इसके ऊपर मैंने आपको पहले भी जानकारी दी है कि ये जो लिंक है ये आपके लिए करीब 15-20 दिन से अवेलेबल है और ये लिंक आपके लिए काफ़ी दिनों से अवेलेबल है, जिसमें स्टूडेंट जो है अपना इनरोलमेंट नंबर डालकर अपना रिज़ल्ट चेक करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जैसा कि इसमें ऊपर लिखा हुआ है कि अर्ली डिक्लेरेशन, तो अभी तक जो था वो अर्ली डिक्लेरेशन जिन्होंने फॉर्म भरा था फाइनल ईयर के स्टूडेंट या ऐसे स्टूडेंट जिनका एक या दो सब्जेक्ट का रिज़ल्ट आना रहता है और उन्होंने फाइनल ईयर में अपने अर्ली डिक्लेरेशन का फॉर्म भरा था, तो उनका रिज़ल्ट अभी तक इसमें दिखाया जा रहा था। लेकिन अब जो नई अपडेट आई है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि status as on thirteen July 2023, यानी कि 13 जुलाई 2023 को जो नई अपडेट जारी की गई है, उसमें कुछ स्टूडेंट की तरफ से ये भी बताया गया है कि उनका जो नॉर्मल रिजल्ट है, यानी कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अर्ली डिक्लेरेशन का फॉर्म नहीं भरा था, उनका रिजल्ट भी अब आना शुरू हो गया है। तो आप एक बार अपना जो रिजल्ट है उसको ज़रूर चेक करें, क्योंकि यहाँ पर जून 2023 के थ्योरी एग्जाम रिजल्ट का अब नॉर्मल रिजल्ट भी आना शुरू हो चुका है और उसके कुछ अपडेट्स भी आना शुरू हो चुकी हैं। इग्नू के अंदर जो रिज़ल्ट होता है वो आपका एक बार में ही डिक्लेयर नहीं किया जाता, यानी कि जैसा हर जगह होता है कि एक बार में ही चाहे आपके 1000 स्टूडेंट है या 2000 स्टूडेंट है, उनका एक साथ रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है। लेकिन इग्नू के अंदर आप जानते हैं कि एक साथ लाखों स्टूडेंट जो है वो एक साथ एग्ज़ाम देते हैं, इसलिए सबका एक ही बार में रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया जाता। उसकी बजाय आपको हर दो दिन बाद, हर तीन दिन बाद अपडेट्स देखने को मिलती हैं। जैसे अगर हम देखें तो लास्ट अपडेट जो आई थी वो 11 जुलाई 2023 को आई थी और उसके दो दिन बाद 13 जुलाई 2023 को आपको नई अपडेट देखने को मिली। तो इसका जो लिंक है आपको वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप इग्नू की जो मेन वेबसाइट है उसके न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन में जाएंगे, वहाँ पर भी इसका रिजल्ट आपको मिल जाएगा और इग्नू के जो रिजल्ट सेक्शन है वहाँ पर भी आपको इसका जो लिंक है वो मिल जाएगा। आप एक बार अपना रिजल्ट ज़रूर चेक करें। 13 जुलाई 2023 को यहाँ पर नई रिजल्ट की अपडेट जारी की गई है। अगर इस अपडेट में आपका रिजल्ट नहीं भी आता है तो आपको जैसे मैंने बताया कि चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी अपडेट आना बिल्कुल शुरू ही हुआ है, यानी कि अभी काफ़ी सारी अपडेट्स आने बाकी हैं और धीरे-धीरे करके आपका रिजल्ट जो है वो अपडेट कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए ग्रेड कार्ड भी अपडेट किया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि स्टेटस एज ऑन 13/7/2023 यानी कि 13 July 2023 तक का स्टेटस यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। तो आप अपना ग्रेड कार्ड भी ज़रूर चेक करें। अगर आपका अर्ली डिक्लेरेशन का रिजल्ट आया था, आपका असाइनमेंट का, प्रैक्टिकल का, प्रोजेक्ट का, डाइसर्शन, फील्ड जनरल या फिर आपका किसी वाइवा का रिजल्ट आया है या किसी भी चीज़ का अगर आपका रिजल्ट आया है तो आप एक बार अपना जो ग्रेड कार्ड है उसको चेक करके आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो अभी 13 July 2023 को जून 2023 के एग्ज़ाम रिजल्ट की अपडेट आई है, उसका रिजल्ट अभी यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया होगा, क्योंकि 13 July तक की यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रही है। लेकिन 13 July के बाद जो भी अपडेट आएगी वो आपकी ग्रेड कार्ड जब नेक्स्ट बार अपडेट होगा, अगली बार जब अपडेट होगा, तब आपको ग्रेड कार्ड में वो मार्क्स जो है वो दिखाई देंगे। और यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूं आपको कि जो आपका थ्योरी एग्जाम रिजल्ट में मार्क्स दिखते हैं वो वो मार्क्स दिखते हैं कि अगर 50 नंबर का आपका एग्जाम हुआ था तो 50 में से आपको दिखेंगे, लेकिन यहाँ पर ग्रेड कार्ड में सारे मार्क्स जो है वो आउट ऑफ 100 कन्वर्ट कर दिए जाते हैं, यानी कि सारे मार्क्स आपको यहाँ पर आउट ऑफ 100 नज़र आते हैं। तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर।